आप एक गाय जितने शान्त नहीं हो सकते हैं, चाहे आप कितनी भी कोशिश कर लें? हाँ? हो सकते हैं क्या? नहीं हो सकते हैं? शायद अगर आप आज उसे परोसा नहीं जा रहा हैं, लेकिन वाँ रेस्टरॉंट है, धेर सारी पोंगल खालीजे, आप शान्त हो जाएंगे, पता है अदक्षिन के लोग इतने शान्त क्यों होते हैं? आप बहुत सारी पोंगल खालीजे, एक दम शान्त, ये असर होता है, तो लोगों ने कोशिश की है, जरूरत से ज्यादा खाना, नशीली चीजें, शारिरिक सुखों में ज्यादा डूबना, इन सभी चीजों से लोगों ने अपने अंदर किसी तरह की शान्ती पैदा करनी की कोशिश की है, आपको लगा कि आप वहाँ पहुँच गए हैं, लेकिन अगले ही पल आप जानते हैं कि आप नहीं पहुँचे, कितनी बार इसने आपको धोका दिया है, है ना, हाँ? शनिवार की शाम, आपके पूरे परिवार ने साथ बैटकर खाना खाया, आपको लगता है कि यहीं दुनिया की सबसे बड़ी खोशी है, सब कुछ कितना अच्छा और खोशनुमा है, अगली सुबा देखिए, इसलिए नहीं कि आपके परिवार के साथ कुछ गड़बढ़ है, बस इतना है कि आप एक सीमिट चीज से एक असी में तायाम बनाने की कोशिश कर रहे हैं, यह नहीं काम करने वाला, यह कभी काम नहीं करेगा, इसमें कुछ गलत नहीं है, बस यह काम नहीं करता, दुनिया में ऐसी बहुत सी महान चीजें हैं जो काम नहीं करती है, मुझे उनमें कोई दिल्चस्पी नहीं है, बस, आपको महान चीजों में दिल्चस्पी है क्या आपको महान चीजों में दिल्चस्पी है मुझे नहीं है मुझे सिर्फ उन चीजों में दिल्चस्पी है जो काम करती है कई सारी महान चीजें लोग दावा करते हैं कि महान चीजें मौझूद हैं पर वो काम नहीं करती, उन्होंने किसी के लिए काम नहीं किया. वो महान है, क्योंकि किसी ने ऐसा कहा है. वो महान चीजें है, क्योंकि किसी इनसान को लगता है कि वो बहुत महान है, और वो जो भी कहेगा, वो महान ही होगा, पर वो काम नहीं करती. हमें ऐसी चीज़ें चाहिए जो काम करें अगर आप अपने अनुभवों के सिलसिले को सौ प्रतिशत खुद तै कर रहे हैं आप करने लगे हैं इन टांगों में कितना दर्द हो रहा है पर फिर भी ये काम करने लगा है अगर आप अभी अपने अनुभव की प्रकृती खुद तै कर रहे हैं सौ प्रतिशत मान लीजिए कि ऐसा ही है अगर ऐसा है तो क्या किसी को आपको बताना पड़ेगा कि प्लीज अच्छा अनुभव बनाईए क्या किसी को बताना पड़ेगा नहीं तो कोई आपसे कहे प्यार में रहो, आनंद में रहो ये बकवास है आया ना क्योंकि किसी और को बताने की जरुरत नहीं है कि खुश रहो दिक्कत ये है कि आप अपने अनुभव की प्रकृती तय नहीं कर पा रहे हैं, है न? दिक्कत ये है कि आप अपने अनुभव की प्रकृती तय नहीं कर पा रहे हैं, किसी भी कारण से. अगर आप अपने अनुभव की प्रकृती तय कर पाते, तो किसी को बताना नहीं पड़ता कि आनंद में रहो, प्यार में रहो, खुश रहो, वगरा ये सब जिन्दगी की आधी या धूरी समझ से आ रहा है आपने किसी को लड़ते वे देखा और कहा प्यार से रहो किसी को दुखी देखा तो कहा खुश रहा करो ये सबसे बड़ा अपमान है जब कोई इनसान बहुत दुखी हो उससे जाकर कहना कि खुश रहा करो अपमान करने जैसा है, है ना? नहीं? पर ये सभी इस धर्ती की सबसे बड़ी शिक्षाएं है जो सदियों से चलती आ रही है ये सभी वो महान चीजे हैं जिन्होंने कभी काम नहीं किया तो हम सिर्फ ये देख रहे हैं कि आपके अनुभव की प्रकृती कैसे तै की जाए आपके अंदर जो चीज अनुभव पैदा करती है अगर उस पर आप काबू कर लें तो मुझे पूरा यकीन है कि आप इसे अपने लिए बहुत खुशनुमा बनाएंगे और मुझे ये भी यकीन है कि अगर आप अपने भीतर बहुत खुशनुमा महसूस कर रहे हैं तो आप अपने आप आस-पास के लोगों के साथ भी खुशनुमा रहेंगे पर अफसोस लोगों ने ठेका ले रखा है इनसानियत को बुरी तरह उलजा के रखने का उनकी अपनी प्रकृती को लेकर देखिए ये बहुत आसान है किसी धर्म, गरंथ या गुरू को आपको ये बताने की जरुरत नहीं है ये बहुत आसान है आपका अनुभव चाहे जो भी है वो हो आपके भीतर ही रहा है आपको ये बताने के लिए किसी महान योग या धर्म गरंथ या गुरू या स्वर्ग से गिरे किसी पत्थर की जरुरत नहीं है अगर आपके अनुभव की प्रकृती वो चाहे जो भी हो चाहे वो डर हो, गुसा, प्यार, नफरत, पर्मानंद्य, दुख हो सब कुछ आपके भीतर हो रहा है इनसानों के लिए बहुत स्वाभाविक होगा इस पर गौर करना और ये देखना कि इसे सबसे मधुर अनुभव में कैसे बदला जाए, है न? अगर आपने उनसे ये नहीं कहा होता कि भगवान तुमसे प्यार करते हैं वहाँ उपर से अगर आपने प्यार को स्वर्ग एक्सपोर्ट ना किया होता तो काफी सारे इनसान बहुत प्यार करने वाले इनसान होते हैं लेकिन अभी हमने इसे वहाँ एक्सपोर्ट कर दिया है, आपको उसे इंपोर्ट करना होगा, इंपोर्ट करने के लिए आपको पर्मिट चाहिए, और यहाँ दलाल मौजूद हैं, जो आसानी से पर्मिट नहीं देते, वो आ नहीं रहा, क्योंकि सारा प्यार स्वर्ग चला ग अनुभव करना चाहें, चाहे आप पर्मनंत का अनुभव करना चाहें, चाहे जो भी इंसानों को मधुर्टा की जो भी अवस्थाएं पता हैं, वो उनके भीतर से ही पैदा हुई हैं, कैसा है? तो फिर कहीं से कोई पर्मिट लेने की कोई जरूरत नहीं है, आपको बस ये खोच के लिए तयार रहना है, कि ये क्या है, और आप इसे सबसे मधुर अवस्था में ले जा सकते हैं, इसलिए नहीं, क्योंकि ये कोई खूबी है, प्यार कोई खूबी नहीं है, आनंद कोई खूबी नहीं है, खुशनमा रहना कोई खूबी नहीं है, बस आपकी चाहत व आप स्वर्ग जाएंगे, बस इतना है कि अगर आप प्यार और आनंद में हैं, तो आपको स्वर्ग की जरुरत नहीं है। जिन लोगों ने खुद को नरक बना लिया है, वो स्वर्ग जाना चाहते हैं। जिन लोग उन्हें खुद को स्वर्ख बना लिया है, वो कहां जाना चाहेंगे? वो कहीं भी जाएं, उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता. तो ये बहुत ज़रूरी है, अगर आप पक्का करना चाहते हैं, क्या वॉल्यूम ठीक है? अगर आप पक्का करना चाहते हैं, कि इससे निकलने वाली आवाज अच्छी है, इस उपकरन के बारे में आप जितना ज्यादा जानते हैं, आप उतनी बहतर आवाज निकाल सकेंगे, है के नहीं? कभी कबार गल्ती हो सकती है, वो अलग बात है, लेकिन आप इसके बारे में जितना ज्यादा जानते हैं, उतना बहतर होगा. अगर आप एक साउन्ड इंजिनियर हैं, तो आप अच्छी आवाज निकालेंगे। तो अगर आप एक इनर इंजिनियर हैं, तो आप इसे वैसा बनाएंगे, जैसा आप चाहते हैं। बस इसी की जरूरत है, इसके लिए और कुछ नहीं चाहिए लेकिन चूंकि ये उस दिशा में नहीं है, जहां आप हमेशा अपनी इंद्रियों के माध्यम से देखते हैं इसलिए शायद आपको मदद चाहिए हो, जरूरी नहीं है पर आम तोर पर, हाँ आपको इसके लिए थोड़ी मदद की जरूरत पड़ती है, लेकिन बस इतना ही क्रिपा वही मदद है, जो अंदर जाने के लिए एक अनुकूल वातावरन बना देती है अगर किसी मशीन को ठीक से चलना है, हर किसी को ये बात अच्छे से पता है कि आपको लूब्रिकंट चाहिए, थोड़ी चिकनाई, आपके पैस जितनी भी अच्छी कार हो, उसे बिना ओयल के चला कर देखिए दस मिनिट में वो खराब हो जाएगी, है न, लूब्रिकंट ही उस कार को चलाए रखता है ये सारी शांदार मशीने, चिकनाई की उस थोड़ी सी पतली सी परत के बिना, थोड़ी सी देर में खराब हो जाएगी क्रिपा बस वही है, उस थोड़े से लूब्रिकंट की तरह, ताकि चीजें आराम से होती रहें आज कल वो इसे लिक्विड इंजिनेरिंग कहते हैं और कोई ये कर रहा है ये भी ठीक है, एक लिक्विड इंजिनेर चाहिए तो इसमें थोड़ी इंजिनियरिंग लगती है क्रिपा सिर्फ लूब्रिकंट है लूब्रिकंट के बिना अगर आप कुछ करते हैं तो घर्षन पैदा होगा जिन्दगी के इस घर्षन ने कई इंसानों को बरबात कर दिया है, है न? उन्होंने कोई बड़ा काम नहीं किया वो बस साधारन काम करते थे वो पैदा हुए, जो उनका काम नहीं था यो उन्होंने नहीं किया वो बस हो गया वो बस ठीक से खाना चाहते हैं, सोना चाहते हैं अपनी जरूरतें पूरी करना चाहते हैं वो बस इतना ही करना चाते हैं इस प्रक्रिया में कितने ही इंसान टूट गए कड़वाहट से भर गए और बरबाद हो गए क्योंकि लूब्रिकंड नहीं था उनमें कोई गड़बड़ी नहीं थी वो अपने इंजिन को लूब्रिकंड के बिना चलाने की कोशिश कर रहे थे बस इतनी सी बात है देखिए आपका फोन भी इसलिए काम कर पा रहा है क्योंकि यहां हवा में इसकी तरंगे जा रही है है ना हम इसको डिस्टर्ब कर सकते हैं आपने विग्यापन देखे होंगे हलो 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 आपने देखें फोन काम करना बंद कर देते हैं क्योंकि थोड़ा डिस्टर्बंस है यही हो रहा है इसके साथ भी आपने जो कुछ भी देखा है उसके तुलना में ये कहीं ज्यादा जटल यंत्र है ये कहीं जटल ये कहीं जटला है